मैं आज आपके सामने लिखा हुए एक टॉपिक जो इसके बारे में बताना ज़रूरी उतना भी नहीं है क्योंकि सभी लोगों को शायद पता होगा या फिर जिन लोगों पता नहीं उसके लिए वीडियो है तो यह वीडियो होगा जैसे की थामने ने पर देख रहा हूँ 50 mm का जो पुराना लेंस है उसके साथ जो नया लेंस अभी निकल के आया है वो लेंस का डिफरेंशियेशन या फिर नया लेंस खड़िने के बाद आपको क्या एक्स्टा फीचर मिलेगा इसी पाइम लेंस के जगह पर यह कैनॉन का 50 mm हा 1.8 अबर्चर वाला ही लेंस है जिसक अब एक्सुली इन दोनों का जो फूकल लेंस है 50 mm ही है और आप प्राप सेंसर या फूल फ्रेंस सेंसर में डालते हो इस लेंस को वो तो बात की बात है पर फिलाल के लिए जो नया वाला जो लेंस है उसके साथ यह पुराना वाला लेंस का जो डिफरेंस होगा वो क्यार आ जो लेंस से उसका प्राइ्स थोरा ज्यादा है नहीं बहुत ही ज्यादा है खडीब 20,000 के आसपास 18,000 से 20,000 के आसपास 15,000 से नीचे आप खड़िधी नहीं सकते हो उस लेंस को अगर आफ लाइन में बिखता है तो अच्छा होगा पर online में आप 18,000 के नीचे नहीं देख प तो अच्छा होगा कि डिसाइट करने में कौन सा लेंस आपके लिए सही होगा क्यूंकि प्राइज भी बहुत ही ज्यादा है करीब डबल से भी ज्यादा तो दोगुना प्राइज से आप नया वाला लेंस करीना चाहता हो या फिट कमफरेवल हो इस पुराने लेंस से तो यह जो प्राइज था वो तो काफी हद तक नहीं पूरी तरीके से अप्रोक्स 90% सॉल्ब कर दिया गया है जो नया वाला लेंस है 50 mm का कैनन 1.8 अबर्चर वाला तो वहाँ पर जो पॉइंस में ने देखा मेरे पास वो लेंस नहीं था मेंने देखा चेक किया है तो इस लेंस में जो प्रॉब्लेम था प्रॉब्लेम नमबर एक जो साउंड होता था यानि आप जब विडियोग्राफी करता हो यह आटो फोकस में रहता है तब जाके कैमेरे में और कोई एक्स्टरनल माइक ना होने के बजाए से जो रेकॉर्डिंस होता था उसके अंदर यह लेंस का जो साउंड होता है मोटर का साउंड होता है वो रेकॉर्ड हो जाता था और साउंड बारी बारी में सुने को मिलता था जो भी वीडियो रेकॉर्ड होता था विडाउट एनी टाइप आप एक्स्टरनल माइक तो यह माइक का जो प्रॉब्लेम है यानि यह मोटर का जो तो नेक्स पॉइंट जो मुझे अच्छा लगा इस लेंस से अपडेट हो चुका है नया लेंस पर और नया लेंस में बहुत ही अच्छी तरी किसे बाकों भी करता रहा है वह है ऑटोपोकसिंग इसका ऑटोपोकसिंग थोड़ा स्लो है यह जब कभी भी उपना पास नहीं है नया जासा नय में आपको मिलेगा बहुती फास्ट ऑटोपोकसिंग कॉम्पेट टु इस ओर लेंस बट मुझे लगता है कि ओर लेंस में अगर आप कॉंफरेबल हो तो दिवुना प्राइस से खरीने की जरूरत नहीं है आप पुराना लेंस से भी सेम फॉटोग्राफी या लोग वीडियो करते हैं इसमें उतना अच्छा फोकाजिंग क्याप्चर बाइबलीटी नहीं जाता है यानि तो आपको नया लेंस में अगर शिप करना है तो जरूर आपको फोकाजिंग पॉइंट या फिर जो फोकाजिंग मूबमेंट हो बहुती स्मूथ होता राएगा तो जो थार्ट वाला पॉइंट है वो में प्राइस की बात करने प्राइस इसका बहुत ही ज्यादा डिफरेंसियेशन हो गया है अब तो यह नहीं रहा कि सबसे कम प्राइज में मिलेगा प्राइम लेंस जो सारे आठ हादर से नौहाजार में मिल जाता है तो मुझे लगता है कि प्राइस का जो डिफरेंसियेशन है धिरे-धिरे कमता जाएगा कम होता जाएगा और यह कमते-कमते शारत दस अजार यहां फिर उससे जादा दस से बाड़ा हासर तक रहेगा तो ठीक रहेगा मेरे हिसाब से पर मुझे नहीं लगता कि अभी कम करना चाहिए क्योंकि पर जाने यहां निकला है औरिसका जो पिक्चर क्वरेंट हे और थोड़ा बहुत जर इंप्रूमेंट किया औरे कि यह पूर होब आपको यह तीम पॉइंट आसा नहीं होगा जानने में और जानके खरिदने में जो पुराना वाला लेंज करिना है या फिर नहीं वाला लेंज जो फिप्टे एंट का लेंज से 1.8 अपर चबाला होब आपको यह वीडियो अच्छे लगे और नेक्स वीडियो के लिए मे आप लोगों वह सब देख लेना चाहिए गुडबाई जाहिंट